Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको प्लेन कपड़े में से डिज़ाइनर ड्रेस बनाना बताऊंगी। तो ये मैंने दो मीटर रेयन का फैब्रिक लिया हुआ है। सबसे पहले हम फैब्रिक को फोर फोल्ड में बिछाएंगे। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली वाली साइड है। इस तरह से फैब्रिक को मैंने फोर लेयर में बिछाया हुआ है और इसकी जो टोटल लेंथ है वो मैंने फोर्टी फोर इंच की यानी कि चौवालीस इंच की रखी है। आप चाहे तो अपनी पसंद से इसकी लेंथ कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ऊपर से शोल्डर के लिए मैं छः इंच पर निशान लगाऊंगी। शोल्डर के लिए हमें छः इंच पर निशान लगाना है और आर्म होल की लेंथ भी हमें छः इंच ही लेनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। और यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे तो आपकी चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसे चार से डिवाइड करके उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। बैक आर्म होल के लिए मैं डेढ़ इंच पर निशान लगाऊंगी और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाऊंगी और दोनों निशानों पर हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे।
अभी ऊपर से एक निशान मैं चौदह इंच पर लगाऊंगी कमर की चौड़ाई के लिए और एक निशान मैं बीस इंच पर लगाऊंगी हिप की चौड़ाई के लिए। एक निशान मैंने चौदह इंच पर लगाया है तो जो निशान मैंने चौदह इंच पर लगाया है वहाँ से हमें कमर की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है और जो निशान हमने बीस इंच पर लगाया है वहाँ से हमें हिप की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें भी हम दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। और दोनों निशानों को मिलाते हुए हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अभी जितना निशान हमने हिप के लिए लगाया है उतना ही निशान हमें नीचे की तरफ से भी लगा देना है, यानी कि हिप की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए और नीचे तक एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगा देना है क्योंकि हम इसमें डीप नेक बनाने वाले हैं। और पीछे की गले की लंबाई के लिए मैं तीन इंच पर निशान लगाऊंगी और आगे की गले की लंबाई के लिए हमें दस इंच पर निशान लगाना है। तो आगे की गले की लंबाई हमें दस इंच रखनी है क्योंकि इसमें हम पैटर्न बनाने वाले हैं, इसलिए हमें दस इंच की लंबाई रखनी है। और दोनों निशानों को मिलाते हुए हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। फ्रंट और बैक नेक के लिए हमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। अभी जहाँ पर हमारा आर्म होल है वहाँ पर हमें हाफ इंच पर निशान लगाना है शोल्डर स्लोप के लिए और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है।
अभी सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अभी जहाँ पर हमारी हिप की चौड़ाई और कमर की चौड़ाई है वहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा देंगे और इसमें से हमें एक पार्ट को निकाल लेना है और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देनी है। तो इस तरह से हमारा फ्रंट का पार्ट भी कट हो जाएगा। फ्रंट नेक के लिए मैंने इसमें हल्का सा वी शेप ड्रॉ किया हुआ है और इसे मैंने कट किया हुआ है और ये फ्रंट का पार्ट कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली वाली साइड है। और इसकी जो टोटल लेंथ है वो मैंने सत्रह इंच की रखी है और ऊपर से स्लीव की चौड़ाई मैंने साढ़े आठ इंच रखी है। और कैप स्लीव की लेंथ के लिए मैं तीन इंच पर निशान लगाऊंगी। बंद वाली साइड से भी हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। और खुली वाली साइड से हम दो इंच पर निशान लगाएंगे सिलाई मार्जिन के लिए। और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। जिस तरह से हम नॉर्मल स्लीव का शेप ड्रॉ करते हैं वैसे ही हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। अभी नीचे से हमें स्लीव की चौड़ाई के लिए निशान लगाना है। तो मेरी स्लीव की चौड़ाई साढ़े पाँच इंच है और उसमें दो इंच मैं एक्स्ट्रा ऐड करूँगी और साइड से भी हमें लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी इसे हम कट कर देंगे। तो इस तरह से मैंने स्लीव की कटिंग कर दी है। अभी नीचे की साइड से हम इसमें कट लगाने वाले हैं। तो बंद वाली साइड से हमें दो इंच पर निशान लगाना है नीचे की साइड से, और ऊपर की तरफ हम चार इंच पर निशान लगाएंगे। ध्यान रहे ऊपर की तरफ हमें चार इंच पर निशान लगाना है और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इस तरह से हमें वी शेप ड्रॉ करना है। अभी इसे हमें कट कर देना है। तो ये इस तरह से इसकी कटिंग हो चुकी है। अभी जो हमने वी शेप कट किया है उसका जो टुकड़ा है उसे हमें फेंकना नहीं है, इसे हम साइड में रखेंगे। अभी ये मैंने फ्रंट का पार्ट लिया हुआ है। तो शोल्डर की साइड से हम छः इंच पर गले की लंबाई के लिए निशान लगा लेंगे। मैं इसमें गले की लंबाई छः इंच रखने वाली हूँ। आप अपनी पसंद से इसकी लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी ये मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक ब्लैक कलर का कॉन्ट्रास्ट कलर में लिया हुआ है। ऊपर से जो इसकी किनारी है वो ट्रायंगल शेप में फोल्ड की हुई है, तो ऐसी इसमें पैटर्न बनी हुई है। अभी इसे हमें डबल फोल्ड कर देना है। अभी जो हमने छः इंच पर निशान लगाया है उस निशान को हम ऊपर की तरफ रखेंगे और नीचे की तरफ हमें इसमें जैसा हमने नेक का शेप ड्रॉ किया है वैसा ही हमें इसे शेप ड्रॉ कर देना है। इस तरह से हमें शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट का नेक इसके ऊपर, और एक इंच हमें एक्स्ट्रा लेते हुए दूसरी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी इसे हम कट कर लेंगे। जो हमने एक इंच एक्स्ट्रा लाइन ड्रॉ की थी उसे ही हमें कट करना है।
तो ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अभी दूसरी साइड भी हम इसी तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। दूसरी साइड भी हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी ये जो फैब्रिक है इसे हम फ्रंट नेक के ऊपर अटैच करेंगे। तो जो हमने एक इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक की लाइन ड्रॉ की थी उसे हमें अंदर की तरफ रखना है। और ये फ्रंट का नेक कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अभी पहले हम फ्रंट नेक के लिए पट्टी कट कर लेंगे। तो ये मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया हुआ है, इसे हम डबल फोल्ड कर लेंगे। और इसके ऊपर हमें फ्रंट का जो नेक है उसे भी डबल फोल्ड करते हुए रख देना है। और ध्यान रहे फोल्डेड साइड हमारी तरफ होनी चाहिए और इसका शेप ड्रॉ कर देना है। और एक इंच बाहर की तरफ रखते हुए हम दूसरी एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। राउंड शेप देते हुए हमें दूसरी लाइन ड्रॉ कर लेनी है और इसे हमें कट कर देना है। तो इस तरह से हमें फ्रंट नेक के लिए पट्टी कट कर लेनी है। और ये मैंने पट्टी को कट कर लिया है। अभी इसे हम अटैच करेंगे फ्रंट नेक के ऊपर। तो हमें फ्रंट का पार्ट सीधा रखना है और उसके ऊपर हम पट्टी को उल्टा रखेंगे और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद जो पट्टी की बॉर्डर है उसे हम फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगाएंगे और पूरी पट्टी को हमें अंदर की तरफ मोड़ देना है। और इसी तरह से हम बैक पार्ट के ऊपर हम तिरछी पट्टी अटैच करेंगे। तो बैक नेक के ऊपर हमें तिरछी पट्टी अटैच कर देनी है और इसे डबल फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ मोड़ देना है। तो ये देखिए मैंने फ्रंट नेक के ऊपर पट्टी अटैच कर ली है और बाद में हम इसमें हैंड स्टिच कर देंगे। अभी मैंने इसमें कवर सिलाई नहीं लगाई है, आप चाहे तो इसे प्रेस लगाकर सेट कर सकते हैं। अभी ये जो हमने एक्स्ट्रा पीस कट किया था उसे हमें लेना है और जो हमने छः इंच तक निशान लगाया है उस निशान को हम ऊपर की तरफ कर लेंगे और जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसके ऊपर हमें इस पार्ट को रखते हुए सिलाई लगानी है। तो पहले हम इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो जो हमने एक्स्ट्रा पीस कट किया है उसे हमें अंदर की तरफ रखना है और जो एक इंच की हमने लाइन ड्रॉ की थी उसके ऊपर हमें इसे नेक के ऊपर सेट करना है और इसे हम पिन से सिक्योर कर लेंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर कवर सिलाई लगाएंगे तो ये पीस हमारा अच्छे से सेट हो जाएगा। और बैक नेक के ऊपर भी मैंने तिरछी पट्टी अटैच कर ली है और ये देखिए मैंने एक्स्ट्रा पीस को अटैच कर लिया है। अभी जो इसकी बॉर्डर है उसे हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और जो हम पट्टी में हाथ सिलाई करेंगे तो इसकी बॉर्डर को हम अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसके ऊपर भी हम हाथ सिलाई कर लेंगे, यानी कि हैंड स्टिच कर लेंगे।
दोनों साइड से हमें इसे अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हैंड स्टिच कर देनी है। अभी एक पार्ट के ऊपर दूसरा पार्ट हमें उल्टा रखना है और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। तो ये देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हम स्लीव को पहले रेडी कर लेंगे। अभी जो हमने स्लीव में वी शेप कट किया था उसके लिए पहले हमें पट्टी कट करनी होगी, तो हमने ये एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है और इसे मैंने डबल फोल्ड किया हुआ है। अभी जो हमने स्लीव में वी शेप कट किया है उसे हमें इसके ऊपर रख देना है और ऐसे ही हमें शेप ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद हम एक इंच का गैप रखते हुए दूसरी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से हमें एक इंच का गैप रखते हुए दूसरी लाइन ड्रॉ कर लेनी है और इसे हमें कट कर देना है। और इस तरह से हमारी स्लीव के लिए पट्टी कट हो चुकी है। अभी इसे हम स्लीव के ऊपर अटैच करेंगे तो जो हमने वी शेप कट किया है उसके ऊपर हमें पट्टी को रख देना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद जो पट्टी की बॉर्डर है उसे हम फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे और पूरी पट्टी को हमें अंदर की तरफ मोड़ देना है। पूरी पट्टी को हम अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसे मोड़ देंगे और इसके ऊपर हम हैंड स्टिच कर लेंगे उल्टी साइड से। और इसी तरह से हम दूसरी स्लीव के लिए भी पट्टी कट कर लेंगे और इस भी हम पट्टी अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें पट्टी अटैच कर ली है। अभी उल्टी साइड से हम इसमें हैंड स्टिच कर लेंगे। दोनों स्लीव में मैंने पट्टी अटैच कर ली है। अभी ये जो हमने ट्रायंगल वाला शेप अलग से रखा था उसे हमें लेना है। अभी ये मैंने फिर से ब्लैक कलर का वही एक्स्ट्रा पीस लिया हुआ है। अभी पहले इसे हम डबल फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर हम जो हमारा ट्रायंगल शेप है उसे रखेंगे। इसे हमें सिंगल ही रखना है और जो पीस हमने रखा है उसकी हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। जैसा पीस हमने रखा है वैसे ही हमें पहले लाइन ड्रॉ कर लेनी है। उसके बाद हम इसे हटा देंगे और एक इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक रखते हुए हमें दूसरी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसके आगे हमें एक इंच एक्स्ट्रा रखते हुए दूसरी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी जो हमने एक्स्ट्रा लाइन ड्रॉ की है उसे हमें कट कर देना है। तो इस तरह से दो स्लीव के लिए दो पीस कट हो चुके हैं और एक इंच हमने एक्स्ट्रा रखा है।
अभी हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे अंदर की तरफ से। अभी जो हमारी स्लीव है पहले इसकी बॉर्डर को हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। तो दोनों साइड की जो स्लीव की बॉर्डर है उसे हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी जो हमने पीस कट किया था उसे हमें अंदर की तरफ रखना है और जो हमने एक इंच एक्स्ट्रा रखा था उसे हमें इस फैब्रिक के नीचे दबाना है और इसके ऊपर हम पहले पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। तो एक इंच का जो फैब्रिक एक्स्ट्रा रखा था उसे हमें स्लीव के नीचे दबाना है और इसके ऊपर हमें पिन्स लगा देनी है। उसके बाद हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे वी शेप में और इसी तरह से दूसरी स्लीव के ऊपर भी हम ये एक्स्ट्रा फैब्रिक अटैच कर लेंगे। आप कोई भी कॉन्ट्रास्ट कलर का फैब्रिक इसमें अटैच कर सकते हैं अपनी पसंद से। तो ये देखिए मैंने एक्स्ट्रा पीस अटैच कर लिया है। अभी उल्टी साइड से हम इसकी बॉर्डर को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हैंड स्टिच कर लेंगे। जो हमने स्लीव की पट्टी अटैच की है उसी के साथ हमें इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए इसमें हैंड स्टिच कर देनी है। अभी हम स्लीव को अटैच करेंगे तो स्लीव को हमें सेंटर से ही रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरी साइड भी हम स्लीव को सेंटर से ही उल्टा रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए इसमें स्लीव को अटैच कर लिया है, दोनों ही स्लीव को मैंने अटैच कर लिया है। अभी इसे हम उल्टा कर लेंगे और जहाँ तक हमने हिप लाइन के लिए कट लगाया है वहाँ तक हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। तो ऊपर से दो इंच का गैप रखते हुए हम हिप लाइन तक इसकी फिटिंग कर लेंगे। उसके बाद जो नीचे की साइड है वहाँ पर हमें इसके चाक को डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ऊपर और नीचे के दोनों ही साइड के चाक को हम डबल फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। और इसी तरह से दूसरी साइड भी हम हिप लाइन तक इसकी फिटिंग कर लेंगे। तो ऊपर से हिप लाइन तक हमें दो इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेनी है। उसके बाद हम इसके चाक को डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। दोनों साइड के चाक को हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसे भी हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। तो सिंपली ऊपर और नीचे के पार्ट को हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है।
तो ये देखिए मैंने हिप लाइन तक इसकी फिटिंग कर ली है और इसके चाक को भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। दोनों साइड से मैंने इसकी फिटिंग कर ली है और इसके चाक को डबल फोल्ड करते हुए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी आप चाहे तो इस एक्स्ट्रा पीस के ऊपर बटन्स भी अटैच कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे ऐसे ही रखूँगी। तो इसी के साथ ही हमारी designer kurti बनकर रेडी हो चुकी है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये tutorial पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.